नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह, आपके साथ जुड़ गया मैं आपका astrofriend santosh santoshi. आज का दिन MUMBAI वालों के लिए और परसों का दिन MUMBAI वालों के लिए, 29 और 31 दो दिन हम MUMBAI में हैं। मिलने के लिए आपको दिए गए नंबर पर तुरंत व्हाट्सएप या फिर कॉल करके समय लेना होगा। आज का दिन कैसा बीतेगा? 29 अगस्त सोमवार, सप्ताह का शुभारंभ हो रहा। पूरा सप्ताह अच्छा करने के लिए क्या उपाय करना है, इसकी पूरी जानकारी लेकर के उपस्थित हूं। आइए शुरुआत कर देते हैं अब आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
सबसे पहले आज का पंचांग। भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष द्वितीया तिथि है, दोपहर तीन बजकर तीस मिनट तक। इसके बाद तृतीया, चंद्रमा कन्या में, नक्षत्र रहेगा उत्तरा, योग रहेगा साध्य, तदनुसार दिनांक 29 अगस्त दिन सोमवार। राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन। राहु काल नए और शुभ काम के लिए मना करता है, लेकिन गुलिक काल कंसीडर करता है कि आप जो चाहें कर सकते हैं, हर काम आपके बनते जाते हैं। मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतेगा, आज का दिन कैसा बेहतर हो सकता है, सप्ताह का पहला दिन कितना अच्छा किया जाए, ये पूरी जानकारी आज के सबसे पॉजिटिव भविष्यवाणी में। आइए शुरुआत करते हैं आज की भविष्यवाणी। सबसे पहले मेष राशि। पढ़ाई में आज आप आगे बढ़ रहे हैं। शिक्षा की स्थिति को सुधारने में हर संभव प्रयास आपके सफल होंगे। व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी है, बिजनेस में आगे बढ़ते चले जाएंगे, किसी भी तरह की समस्या नहीं होगी। प्राइवेट सेक्टर वालों को थोड़ा सा आज मेहनत करना पड़ेगा अगर आप मेष राशि के हैं और प्राइवेट सेक्टर में हैं। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए नए रास्ते खुलेंगे, परेशानियों का अंत होगा और शुभता बनी रहेगी। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन की खुशखबरी है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल आप बिठाने में कामयाब होंगे। लव लाइफ वालों के लिए थोड़ा सा तनाव बढ़ रहा है, सोच समझकर फैसला लेना चाहिए। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम दिखाई देती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज के दिन को बेहतर करना है तो गुलाब जल से अपने मस्तक पर तिलक कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है? बड़ों से आज विवाद नहीं करना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 66।
वृषभ राशि, 29 अगस्त सोमवार। पढ़ाई के लिए आज का दिन आपके अनुसार चलता जाएगा। शिक्षा पूर्ण होगी। व्यापार थोड़ा सा तकलीफ दे रहा है, बिजनेस को लेकर सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा बहुत तनाव आप पैदा करेंगे, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत सकुशल है, शुभ है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है। दाम्पत्य जीवन को लेकर के आज पत्नी के साथ विचारों में विषमता रहेगी, ससुराल से रिश्ते में कटुता आ सकती है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, हर परिस्थिति आपके अनुसार है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो डाइजेशन प्रॉब्लम और आंख की समस्या दिखाई देती है। क्या उपाय करना चाहिए वृषभ राशि वालों को? ओम हंग हनुमते नमः। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन, फिफ्टी एट। मिथुन राशि, पढ़ाई बिल्कुल बेहतरीन, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत तुराव नहीं है। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में आप टॉप करने जा रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बड़े रास्ते खोल रहा है, मानसिक शांति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में तनाव है, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को कुछ थोड़ा बहुत सोच समझकर फैसला लेना होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आज आपको सजग रहने की आवश्यकता है, अलगाव के चांसेस बनते दिखाई देते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि मिथुन है? भोलेनाथ को प्रणाम करके आज काजल का तिलक अपने कंठ पे लगाइएगा। क्या नहीं करना है? दूसरों पर हंसना नहीं है। शुभ रंग आपके लिए स्लेटी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। 29 अगस्त कर्क राशि, पढ़ाई के लिए अनेक अवसर आज आपको मिलेंगे। शिक्षा में सुधार भी है, परिस्थितियां आपके अनुसार हैं। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल है, बिजनेस बहुत अच्छा नहीं चल पा रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोलेगा, चिंताओं से बाहर निकालेगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन की खुशखबरी है, पुरानी समस्याओं का हल निकलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, कुछ चिंताएं बढ़ रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि कर्क है? कर्क राशि वालों को किसी जरूरतमंद को आज जल का दान करिएगा। क्या नहीं करना है? आज ब्लैक कलर नहीं पहनना है। लाल रंग की शुभता है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
सिंह राशि दिनांक 28 अगस्त। पढ़ाई के लिए आज जो भी विचार किया है उसके अनुसार कदम बढ़ाइएगा। शिक्षा आपकी पूरी होगी। व्यापारिक नुकसान की भरपाई कर लेंगे। बिजनेस में हर प्रकार से अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए रास्तों में कुछ विशेष लाभ देगा, अर्थात यात्रा के द्वारा आपको आज लाभ होने वाला है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभ है। दाम्पत्य जीवन कुछ अच्छा करने की चाह को पूरी कर रहा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, स्थिति आपके अनुसार है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, बैक और आंख की समस्या दिखाई देती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि सिंह है? ओम दुम दुर्गायै नमः। ग्यारह बार दुर्गा मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? तनाव नहीं लेना है। शुभ रंग ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत तिहत्तर। कन्या राशि, पढ़ाई के लिए अनेक शुभता बन रही है। शिक्षा आपकी पूरी होगी, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए रास्ते खोलेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर आपको सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों के साथ, पत्नी के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा और रिश्ते में मधुरता बनी रहेगी। लव लाइफ को लेकर के आज थोड़ा सा सजग रहने की आवश्यकता है। अलगाव के चांसेस बनते हुए दिखाई देते हैं। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो डाइजेशन प्रॉब्लम, आंख और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए कन्या राशि वालों को? ओम गंगणपतये नमः। 21 बार इस मंत्र का जाप करके किसी को मिष्ठान का दान करिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। तुला राशि, पढ़ाई के लिए आज बहुत अवसर मिलेंगे। शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार आपका अच्छा चलेगा। बिजनेस को लेकर के आपको पूरी तरह से शुभ रहना है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को लेकर के आपको बहुत शुभ सोच करके चलना है। नौकरी में मजबूती आएगी। सरकारी क्षेत्र में थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। आज काम में मन कम लगेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आज सजग रहिएगा। यहाँ पर मामला आपके हाथों से बाहर जाता दिखाई देता है। विवाह की चर्चा टाल दें। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन, आंख और घुटना परेशान कर रहा है। क्या उपाय करना चाहिए? आज किसी बुजुर्ग को दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि तुला है तो आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। बैंगनी रंग शुभ है। तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
वृश्चिक राशि, पढ़ाई के लिए आज प्रसन्न रहेंगे आप। शिक्षा में बहुत सुधार होगा, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर दे रहा है, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र की चिंताओं से आपको बाहर निकलना होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा। लव लाइफ को लेकर के आज सजग रहिएगा, यहाँ पर स्थिति आपके हाथ से बाहर जा रही है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो माइग्रेन और हार्ट की प्रॉब्लम, थोड़ा बहुत डाइजेशन की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है वृश्चिक वालों को? आज किसी ज़रूरतमंद को हल्दी का दान करना है। क्या नहीं करना है? चंचलता नहीं दिखानी है। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। धनुराशि, पढ़ाई के लिए समय मिल रहा है, शिक्षा की स्थिति सुधर रही है, व्यापार अच्छा चलेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में सुविधा बनी रहेगी, दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा। लव लाइफ को लेकर के आज सजग रहिएगा, विवाह की चर्चा टाल दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन, आंख और हार्ट की प्रॉब्लम। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत पचास। क्या करना चाहिए? आज किसी छोटे बच्चे को जल दान करिएगा, पानी। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। मकर राशि, 29 अगस्त, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। शिक्षा आपके लिए हर तरह से शुभ है। व्यापार की स्थिति में सुधार है, बिजनेस अवसर अच्छा दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजग सजग रहने से बाहर निकलें। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अनुकूलता दिखाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ को लेकर के आप जितना सावधान रहेंगे उतना ही अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज माइग्रेन की समस्या है, आँख की समस्या है और बैक की प्रॉब्लम है। क्या उपाय करना है आज? प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को अपने हाथ से मौसमी फल दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज तनाव नहीं लेना है। शुभ रंग ब्राउन, भाग्य प्रतिशत चौवन। कुंभ राशि, दिनांक 28 अगस्त, माफ कीजिएगा 29 अगस्त, 28 कहाँ, 28 तो कल बीता। पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में बैलेंस है, शिक्षा सुधर रहा है, व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा अवसर देगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ आपके लिए कुछ अलग पहचान कराएगा। लव लाइफ ध्यान दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? कुंभ राशि वालों को प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी जरूरतमंद को सरसों का तेल दान करिएगा। क्या नहीं करना है? आज बड़ा बोलापन नहीं दिखाना है। बादामी रंग शुभ है, चौंसठ प्रतिशत का भाग्य है।
अंतिम राशि मीन। शिक्षा पूर्ण है, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं है, व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे देगा, लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर कुछ मुश्किल देगा, लेकिन उसको लेकर आप सजग रहिएगा। सरकारी क्षेत्र को आज जितना आगे बढ़ा सकते हैं उतना बढ़ा लीजिए, आपके हाथ में है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों के साथ अच्छा तालमेल बैठ जाएगा। आज विवाद से बाहर निकलेंगे। लव लाइफ, विवाह की चर्चा कर लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की समस्या दिखाई देती है। क्या प्रयोग करना चाहिए आज? किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? तनाव नहीं लेना है अनावश्यक। नीला रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज का भाग्य अक्षर। मेष, छोटा आ वृषभ, ता मिथुन धा कर्क टा सिंह, छोटा आ कन्या, शा तुला, जा वृश्चिक ता धनु गा मकर चा अक्षर, कुंभ रा मीन चा अक्षर। अब आज की सक्सेस की फटाफट जान लेते हैं। अपने ऊपर दाहिने हाथ से सामान्य जल का छिड़काव कर लीजिएगा। जिसका 29 अगस्त को जन्मदिन है, पहले तो शुभकामनाएं और बधाइयां। दो बच्चों की शिक्षा में मदद करते हुए दो पीपल के पौधे कहीं लगाना है और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, तीन लोगों को भोजन करा के हर शनिवार पीपल के नीचे दीपक जलाना है। काम पूरा। अब आप अपना काम पूरा कर लीजिए। आज और परसों दो दिन आप MUMBAI में मिल सकते हैं और उसके बाद मुलाकात करेंगे हम आप Ahmedabad, सूरत और फिर पाँच और छः तारीख Chandigarh रहेंगे। समय जल्दी से अपना सुनिश्चित कर लीजिएगा nine nine one zero two nine one eight five zero पर व्हाट्सएप करके। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। प्यार बनाए रखिएगा, हमें अनुमति दीजिए। नमस्कार, श्री राधे।